जय हिंद दोस्तों, आप सभी कैसे हैं? I hope आप सभी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। मैं हूं प्रिंस, नाम तो सुना ही होगा। तो देखिए दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं भाई क्या हो रहा है कि कुछ दिनों से लगातार दोस्तों आप सभी के एग्जाम नहीं हो रहे हैं। आज तो दोस्तों वैसे भी संडे है और आज भी लोग आपका जो है एनालिसिस करा रहे हैं। कुछ वीडियो मैंने देखी यूट्यूब पर जिसमें बताया जा रहा है कि भाई आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आए, ये क्वेश्चन आए। तो सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं भाई 21 नवंबर का आपका कोई भी एग्जाम नहीं हुआ है। सबसे पहले तो मैं आप सभी बता दूं आपका कोई एग्जाम नहीं है। और यहाँ पर दोस्तों आपसे बोला जाता है कि आज ये पूछे गए क्वेश्चन है, ठीक है। तो कोई भी दोस्तों आपका जो एग्जाम में क्वेश्चन नहीं पूछे गया है, आपका सीधा सीधा दोस्तों यहाँ पर काटा गया है। रियलिटी बता रहा हूँ, यहाँ पर यूट्यूब पर आपका काटा जा रहा है और आपको पता भी नहीं है। पागल बनाया जा रहा है भाई यूट्यूब पर आपका कि ये क्वेश्चन आ रहा है एग्जाम में। जब आप उस एनालिसिस को देखते हैं तो फ़र्क क्या पड़ेगा भाई। अब आपके मन में एक क्वेश्चन तो आना चाहिए कि भाई कोई बात नहीं है यार, कुछ कुछ ना कुछ तो बता ही रहे हैं ना हमें, हमारे लिए। तो वो अगर आप कुछ ऐसा देख रहे हैं वहाँ पर कि भाई सारे क्वेश्चन उसने हिस्ट्री से डाल दिए और आप पढ़ रहे हैं पॉलिटी, तो भाई आप पॉलिटी को छोड़ेंगे, हिस्ट्री पर फोकस करेंगे। क्यों? क्योंकि आपको बताया जा रहा है कि हिस्ट्री से क्वेश्चन आ रहे हैं। तो ये दोस्तों आपका कहीं ना कहीं भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, मैं सभी बता रहा हूँ सभी लोगों के साथ। अब दोस्तों एक बात तो मैं आप सभी को बता दूं कि कौन-कौन सी डेट में आपका एग्जाम है, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए, ताकि दोस्तों आप बार-बार यूट्यूब पर जाकर ये ना देखें कि आज कौन से एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे गए हैं। सबसे पहले तो उस पर ध्यान दे लेते हैं कि आपके एग्जाम में, मतलब आपका जो एग्जाम है किस किस डेट को है वो भी आप देख सकते हैं, ठीक है। मैं आपको भी दिखा देता हूँ वो सबसे पहले। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैं आप सभी को बता देता हूँ कि किस किस डेट में आपका SSC GD का एग्जाम है। सबसे पहले तो ये जानिए। देखिए दोस्तों कांस्टेबल जीडी 2021 की परीक्षा 16, 17, 18, उसके बाद दोस्तों 3 दिन का गैप था, जैसा कि आप सभी जानते हैं। 19 को एग्जाम नहीं था, 20 को एग्जाम नहीं था और आज 21 को एग्जाम नहीं है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों 22 को एग्जाम होगा, 23 को होगा, 24 को होगा, 25 को होगा, फिर उसके बाद दोस्तों 26 को होगा, फिर उसके बाद दोस्तों 27 और 28 में आपका कोई एग्जाम नहीं है। तो 27 और 28 को दोस्तों यूट्यूब पर बिल्कुल सर्च मत करें कि आ, आज का एनालिसिस क्यों नहीं शो कर रहा है। 27 28 को कोई एग्जाम नहीं है। उसके बाद दोस्तों ट्वेंटी नाइन, 29 नवंबर को आपका एग्जाम होगा। उसके बाद दोस्तों 30 नवंबर को एग्जाम है, ठीक है। फिर दोस्तों 1 तारीख को, 2 को, 3 को, उसके बाद दोस्तों 4 और 5 को कोई एग्जाम नहीं है, यानी दोस्तों 4 और 5 को कोई एग्जाम नहीं है। 6, 7, 8, 9, 10, उसके बाद दोस्तों 11 और 12 को एग्जाम नहीं है। ये दोस्तों मैंने डेट ऊपर लिख दी है, 14, 15 को दोस्तों आयोजित की जाएंगे, ठीक है। अब दोस्तों आपको ध्यान देना है, आपका जो एग्जाम है 27 और 28 को नहीं है, 27 28 नवंबर को। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो एग्जाम है वो देखिए चार और पाँच चार और पाँच दिसंबर को नहीं है, चार और पाँच दिसंबर को, उसके बाद ग्यारह दिसंबर और बारह दिसंबर को नहीं है। यानी अभी भी दोस्तों आपके कुछ ऐसे दिन हैं, यानी एक दो तीन चार पाँच छः, छः दिन अभी ऐसे हैं जिस दिन आपका एग्जाम नहीं कराया जाएगा। तो इन डेट को दोस्तों कहीं नोट कर लीजिए। अभी अगर आपका एग्जाम नहीं है तो मान लीजिए आपका एग्जाम सबसे लास्ट में है, तो अगर आप इनका एनालिसिस देखते हैं तो भाई अभी आपका कोई भी एग्जाम नहीं चलने वाला है। सबसे बड़ी बात तो यही है। अब आके दोस्तों देखिए क्या दिन एग्जाम चलेगा, एक दो तीन चार पाँच, ये लगातार दोस्तों आपका पाँच दिन एग्जाम चलने वाला, बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस को, ठीक है। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात तो मैंने आप सभी को यहाँ बता दी है, और मैं आपको एक बात आगे और बता देता हूँ। जी हाँ दोस्तों, इंपॉर्टेंट बात मैं आप सभी को बता देता हूँ। अगर दोस्तों आप SSC GD की तैयारी कर रहे हैं और अभी तक आपका एग्जाम नहीं हुआ है या आने वाली शिफ्ट में होने वाला है, तो आप सभी को बिना देरी किए हुए सबसे पहले तो ये सोचना है कि भाई मेरी तैयारी कितनी है। अगर आपको भी डर लग रहा है एग्जाम में जाने से पहले कि यार एग्जाम में मैं क्या करूँगा, मेरी तो तैयारी भी नहीं है, तो दोस्तों डरना बिल्कुल मना है। जी हाँ दोस्तों, डरना बिल्कुल मना है, क्योंकि आप लोगों के लिए दोस्तों हमने यहाँ पर यूट्यूब पर सबसे बेस्ट पीडीएफ तैयार कर दी है SSC GD वालों के लिए, जिनका एग्जाम अभी तक नहीं हुआ है या आने वाली शिफ्टों में है, तो वो दोस्तों पेपर पास करने की पूरी गारंटी हमारी रहेगी अब भी, क्योंकि दोस्तों हम आपको जो है यहाँ पर टॉप पाँच हज़ार क्वेश्चंस दे रहे हैं। अब इनसे क्या होगा दोस्तों कि इनसे एग्जाम पास होगा तो बिल्कुल होगा। देखिए दोस्तों पाँच हज़ार क्वेश्चन की जो पीडीएफ है वो हम आपको दे रहे हैं। अगर आप इस नंबर पर हमें मैसेज करते हैं तो पीडीएफ आपको मिल जाएगा। सबसे पहले रुक जाइए, मैं आपको एक बात बता दूं, पीडीएफ फ्री नहीं है। पीडीएफ के लिए केवल दोस्तों आपको सौ रुपये पेमेंट करना होगा, तब पीडीएफ मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, अंतिम टाइम की तैयारी है भाई, मैं आप सभी से बोल रहा हूँ, केवल सौ रुपये में एक हज़ार रुपये की जो पीडीएफ है आपको सौ रुपये में मिल रही है। ले जाइए दोस्तों, रियलिटी बता रहा हूँ दोस्तों, बाद में पछताना ना पड़े, क्योंकि भाई सौ रुपये में अगर आप सौ रुपये का लोभ कर रहे हैं तो ये आपको पछताना मिल सकता है। कुछ लोग बोलेंगे भाई बिजनेस कर रहे हैं अपना यार, तो ये बिजनेस नहीं है, रियलिटी बता रहा हूँ, ये मेहनत है यार। क्योंकि कम से कम पंद्रह से बीस जो बुक्स हैं उनमें से दोस्तों सारे क्वेश्चन निकाल कर पूरा निचोड़ आपको दिया जा रहा है। तो कम से कम दोस्तों ये समझ सकते हैं कि दो से तीन महीने की मेहनत है जो आपको केवल सौ रुपये में दी जा रही है। अब इसे आप बिजनेस समझ सकते हैं या दोस्तों एग्जाम पास करने की रणनीति, वो तो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो दोस्तों किसी भी किताब को यहाँ पर पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप इस किताब को, सॉरी आई होप दोस्तों अगर आप इस पीडीएफ को पढ़ लेते हैं तो मेरे हिसाब से तो कोई किताब पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पीडीएफ में इतना सारा मटेरियल है। केवल दोस्तों पाँच हज़ार क्वेश्चन है, पाँच हज़ार क्वेश्चन अगर आपने पढ़ लिए तो दोस्तों मैं आप सभी से बोल देता हूं कि मैं ये तो नहीं बोलूँगा कि सारे क्वेश्चन हमारे पीडीएफ से मिलेंगे, इतना तो नहीं बोला है मैंने। मैंने ये बोला है कि भाई हाँ, जो आपका मिनिमम स्कोर आ रहा है ना, वो कम से कम पचास का, पचपन का, साठ तक का स्कोर जो आ रहा है वो बढ़ करके दोस्तों पचास से कम से कम दोस्तों ये पिछहत्तर पार हो जाएगा। रियलिटी बता रहा हूँ मैं, ये पिछहत्तर पार दोस्तों ये पीडीएफ आपको करा देगा।
मैं दोस्तों पढ़ने वाले लोगों के लिए बोल रहा हूँ, जो पढ़ने वाले हैं वही पीडीएफ लें। अगर जो ये सोच के बैठा है कि भाई मुझे पीडीएफ पढ़ने से सिलेक्शन होगा तो उसका बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि ये पीडीएफ दोस्तों आपका स्कोर बढ़ा सकती है, ना कि दोस्तों आपको पास कराएगी। जो पढ़ने वाला है उसका स्कोर बढ़ाएगी, क्योंकि भाई उसे लग रहा है कि यार मुझे कहीं कम से कम 20 से 25 नंबर अगर कोई करा दे तो मैं पास हो जाऊंगा, तो उसके लिए दोस्तों पीडीएफ है। क्योंकि एग्जाम में दोस्तों आपका जो है ना वहाँ पर अब मैं आपको बेसिक से नहीं पढ़ा सकता हूँ, मैं चीज़ अब आपको वो दे सकता हूँ जो दोस्तों आपकी हेल्प करे, आपको गाइड करे, तो वही चीज़ है दोस्तों ये, ठीक है। नंबर मत भूल जाइए, नंबर नोट कर लीजिएगा, कहीं भी आपकी दीवार पर लिख लीजिए या आपकी आ, जो कॉपी वगैरह उस पर लिख लीजिए, या दोस्तों इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वो आपके डिपेंड आपके ऊपर डिपेंड करता है भाई, ठीक है। तो देख लीजिए भाई, किसी भी किताब को पढ़ने की जरूरत नहीं है, आ, सारे जो जो टॉपिक है जी के जी एस के वो सभी मिल रहे हैं, प्लस में हिंदी मिल रहा है आपको, और इसमें दोस्तों इंग्लिश वाले जो स्टूडेंट हैं उनके लिए भी दोस्तों बहुत ज़्यादा प्रॉफिट है ये पीडीएफ, ठीक है। और यहाँ पर मैं आप सभी को बता दूं कि आपको दोस्तों यहाँ पर जो रीजनिंग और मैथ के टॉपिक है वो भी आपको दिए जाएंगे। तो देर किस बात की, जल्दी उठाइए दोस्तों अपना फ़ोन और इस नंबर को दोस्तों हमें मैसेज कीजिए, सर पीडीएफ दीजिए, पीडीएफ आपको जस्ट मिल जाएगा, ठीक है। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तो धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।